दोस्तों अगर आपका एक YouTube channel है और आप अपने चैनल के नाम पर एक लोगो बनाना चाहते हो, लेकिन आपको पता नहीं है कि लोगो किस तरीके से बनाया जाता है, तो टेंशन मत लीजिए दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि चैनल लोगो किस तरीके से बनाया जाता है, ठीक है। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम Pankaj Kumar है और आपको Shikha De Gyan बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए भैया मोबाइल की स्क्रीन पर, और वहीं पर मैं आपको सही तरीके से समझा पाऊंगा, ठीक है। सो let's go. दोस्तों मैं आ गया हूँ मोबाइल के स्क्रीन में। दोस्तों मेरी तरफ से आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर 2023। दोस्तों इस साल आपको कुछ नया सीखना है, तो अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हो, कुछ करना चाहते हो, तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आप ऑल पे क्लिक कर दीजिए। तो मैं जैसे ही कोई नई टॉपिक पर वीडियो बनाऊंगा तो आप सबसे पहले देख के सीख पाओगे, ठीक है। दोस्तों अब ध्यान दीजिए, अब हमें अपने चैनल के नाम का एक लोगो बना के दिखाना है आपको। तो अगर आप भी अपने चैनल के नाम का एक लोगो बनाना चाहते हो, ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, ओके। दोस्तों चैनल लोगो बनाने के लिए एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है pixellab. दोस्तों ये ऐप बहुत ही अच्छा ऐप है, इस ऐप को आप यूज करोगे तो पता चलेगा, ठीक है। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद ए पे क्लिक करता हूँ, एडिट पे क्लिक करता हूँ, इसे मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं यस लिख लेता हूँ, डन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे फॉन्ट चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करके रिसेंट में क्लिक करके मैं यहाँ पे ये वाला फ़ॉन्ट चूज़ कर लेता हूँ, ओके कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं इसे जूम कर लेता हूँ और यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। अब दोस्तों इसमें मैं थोड़ी कलर कर देता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ पे ब्लैक रख देता हूँ, सेव कर देता हूँ। इसके बाद इसकी एक कॉपी लेता हूँ और यहाँ पे इसको सेट कर लेता हूँ। एडिट पे क्लिक करके मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे डी लिख लेता हूँ, डन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। इसके बाद मैं इसमें कलर कर लेता हूँ थोड़ी, मैं यहाँ पे क्लिक करके व्हाइट कर लेता हूँ, डन कर देता हूँ। इसके बाद मैं यस पे क्लिक करता हूँ और इसकी एक कॉपी लेता हूँ और यहाँ पे इसको सेट कर लेता हूँ। एडिट पे क्लिक करता हूँ, मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे जी लिख लेता हूँ, डन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। इसके बाद मैं इसका फॉन्ट चूज़ कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके रिसेंट पे क्लिक करके मैं ये वाला फॉन्ट चूज़ कर लिया, ओके कर देता हूँ। इसके बाद स्टाइल पे क्लिक करके मैं इसे बोल्ड कर देता हूँ, डन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं इसको सेट कर देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो कि SDG ये मेरे चैनल का नाम है, Shikha De Gyan, ठीक है। अब इस चैनल के नाम को मुझे अच्छे तरीके से एडिट करके एक बेहतरीन लोगो बनाना है, ठीक है दोस्तों, जिसे बोलते हैं चैनल लोगो। अब दोस्तों आपको बहुत ही ध्यान से देखना है, क्योंकि अब मैं जो बताने वाला हूं अगर आप एक भी मिस कर देते हैं तो आप अपने चैनल का लोगो नहीं बना पाएंगे, ठीक है। सो दोस्तों ध्यान दीजिए, तो मैं यस पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, इसकी एक कॉपी लेता हूँ और यहाँ पे मैं सेट कर लिया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है, और इसके बाद मैं इसे सेव कर देता हूँ और यहाँ पर मैं इसे पूरा घुसा देता हूँ ताकि मैं अच्छी तरीके से एडिट कर पाऊँ, ठीक है। तो पहले मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ थोड़ी, तो यहाँ पे मैं इनेबल करके इसे ब्लैक कर दिया, सेव कर दिया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसमें और इसमें टिक कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके मैं इसे मर्ज कर दिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ से बैक आ गया। इसके बाद मैं ऊपर आके यहाँ पे क्लिक करके इसे क्रॉप कर लेता हूँ। इसके बाद सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का हो गया, ठीक है। इसके बाद मैं इसमें कलर कर लेता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको इनेबल कर दिया तो रेड हो गया, सेव कर देता हूँ। इसके बाद डी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसकी एक कॉपी लेता हूँ और यहाँ पे मैं सेट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है, और इसे मैं सेव कर देता हूँ और यहाँ पर भी इसे घुसा देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके इसमें और इसमें टिक मार्क कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मर्ज कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ से बैक आ जाता हूँ। अब दोस्तों मैं इसे क्रॉप कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करके मैं इसे इतना क्रॉप कर लिया, ठीक है, सेव कर देता हूँ। इसके बाद मैं इसमें कलर कर लेता हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करके मैं इसे इनेबल कर दिया तो रेड हो गया, सेव कर देता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों क्या करता हूँ कि एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करके इसके बाद मैं सेव कर देता हूँ और यहाँ पर अच्छी तरीके से इसे मैं सेट कर लेता हूँ। तो मैं इसे सेट कर लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसमें और इसमें टिक मार्क कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मर्ज कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ से बैक आ जाता हूँ और यहाँ पे दोस्तों इरेज कलर पे क्लिक करके मैं इसे इरेज कर लेता हूँ, ठीक है। इस तरीके से सेव कर देता हूँ। इसके बाद जी पे क्लिक करता हूँ और ए पे क्लिक करता हूँ, इसकी मैं एक कॉपी लेता हूँ और यहाँ पे इसको सेट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करके मैं एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है, सेव कर देता हूँ और इसको भी उसी में घुसा देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। और इसका कलर मैं थोड़ी ब्लैक रख देता हूँ, इनेबल कर दिया, मैं यहाँ पे ब्लैक कर लिया, सेव कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसमें और इसमें टिक कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मर्ज कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ से बैक आ जाता हूँ। अब इसके बाद क्रॉप करना है तो यहाँ पे मैं ऊपर आता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके मैं इसे क्रॉप कर लेता हूँ इतना। इसके बाद सेव कर देता हूँ। इसके बाद स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे इरेजर पे क्लिक करके मैं इसे इरेज कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद सेव कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं इसमें भी कलर कर लेता हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि तीनों की डिजाइन मैंने बना लिया है, ठीक है। अब इसके बाद मैं यस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इसके बाद एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है, और इसको मैं यहाँ पे यस पे अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद सेव कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इस सेव में और यस में टिक कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मर्ज कर देता हूँ, यहाँ से बैक आ जाता हूँ, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे इरेज कलर पे क्लिक करके मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये कट गया, ठीक है। सेव कर देता हूँ। इसके बाद डी पे क्लिक करता हूँ और ये पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैं कलर कर लेता हूँ, ब्लैक कर लिया, डन कर दिया।
इसके बाद एस में क्लिक करता हूँ और यहाँ पे एक शेप्स लेता हूँ और मैं इस एस में इसे फिट कर देता हूँ इस तरीके से, डन कर देता हूँ और मैं इसमें कलर कर लेता हूँ। तो यहाँ पे इसको इनेबल कर देता हूँ और यहाँ पे मैं ब्लैक रख देता हूँ, सेव कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इस शेप पे टिक कर लेता हूँ और यस पे टिक कर लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके मैं इसे मर्ज कर लेता हूँ, यहाँ से बैक आ जाता हूँ। इसके बाद ऊपर आता हूँ, यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक करके मैं इसको भी क्रॉप कर लेता हूँ इतना, ठीक है, सेव कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं इसको उठाता हूँ और यहाँ पे अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद डी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद इस कटिंग डी पे क्लिक करता हूँ और इसको मैं उठाता हूँ, यहाँ पे अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद जी पे क्लिक करता हूँ और इसको उठाता हूँ और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद इस कटिंग जी पे क्लिक करता हूँ और इसको उठाता हूँ और यहाँ पे अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैं इसे सेट कर लिया हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करके टिक कर लेता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके इनको भी मर्ज कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद इसकी एक कॉपी ले लेता हूँ और यहाँ से बैक आ जाता हूँ, इसको इतने में सेट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों इरेज कलर पे क्लिक करके मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करके और इसको यहाँ पे लगा लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे सेव कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा ब्लैक वाला हट चुका है, ठीक है, ओनली रेड वाला बस बचा है। इसके बाद यहाँ से डन कर देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसके बाद इरेज कलर पे क्लिक करता हूँ, इसको भी इनेबल कर देता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ पे सेट कर लिया, ठीक है, रेड में, और सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब रेड वाला हट चुका है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि सही तरीके से इरेज नहीं हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसे सेव कर लेता हूँ और इरेजर पे क्लिक करके मैं अच्छी तरीके से पहले इसे इरेज कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं इसे इरेज कर लिया हूँ, इसके बाद सेव कर देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो कि बढ़िया सफाई आ गई है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं इसको थोड़ी छोटा करके यहाँ पर इतने में सेट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं इसको उठाता हूँ और यहाँ पर इसको भी मैं सेट कर लेता हूँ अच्छी तरीके से। तो दोस्तों मैं इसे सेट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, शेप्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ, मैं ये वाला फ्रेम चूज़ कर लेता हूँ, सेव कर देता हूँ। इसके बाद क्रॉप पे क्लिक करता हूँ और इसको मैं इतना क्रॉप कर लेता हूँ, ठीक है, और सेव कर देता हूँ। और इसको मैं इतना बढ़िया लंबा कर लेता हूँ इतना, और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। तो मैं इसे सेट कर लिया हूँ, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल करता हूँ और यहाँ पे कलर पे क्लिक करके इसको इनेबल कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसे ब्लैक कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि दिखने में कितना बढ़िया लगने लगा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं इसकी एक कॉपी लेता हूँ, यहाँ से ये मैंने कॉपी लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक शेप्स लेता हूँ और इसकी साइज मैं इतना कर लेता हूँ, ठीक है, और सेव कर देता हूँ। इसको उठाता हूँ और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैं इसे सेट कर लिया हूँ। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करके मैं इसमें और इसमें टिक कर लेता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके इसको मर्ज कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद स्क्रॉल करता हूँ, कलर पे क्लिक करके मैं इसे इनेबल कर देता हूँ तो रेड हो गया, ठीक है। इसके बाद सेव कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके मैं इसे क्रॉप कर लेता हूँ इतना, ठीक है। इसके बाद सेव कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों इसको यहाँ पे लाता हूँ और अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ, ठीक है, इतने में यहाँ पर। तो मैं इसे सेट कर लिया हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरा चैनल लोगो दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो अगर आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है। दोस्तों अगर आप भी लोगो डिज़ाइन सीखना चाहते हो तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आप ऑल पे ज़रूर क्लिक किए रहना, तभी आपके पास मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन जाएगी और आप वहां से देखकर सबसे पहले सीख पाओगे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको जोड़ लेता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक कर लिया, ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मर्ज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जुड़ चुका है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको भी जोड़ लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद यहाँ से बैक आ जाता हूँ। अब दोस्तों इसमें थोड़ी स्ट्रोक वगैरह दे देता हूँ ताकि दिखने में और बढ़िया लगे, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ, यहाँ पे लिखा है स्ट्रोक, तो यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, ठीक है, सेव कर देता हूँ। इसमें भी स्ट्रोक दे देता हूँ, तो यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि दिखने में कितना बढ़िया लगने लगा, ठीक है। अब दोस्तों जैसे यहाँ पे लिखा है SDG, तो मैं इसका मतलब भी लिख लेता हूँ, मेरे चैनल का नाम है ये, ठीक है, Shikha De Gyan. तो मैं क्या करता हूँ कि ए पे क्लिक करके, टेक्स्ट पे क्लिक करके, एडिट पे क्लिक करके मैं अपने चैनल का नाम लिख लेता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको पहले हटा देता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ Shikha De Gyan. इसके बाद मैं डन कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे लाता हूँ और इसको अच्छी तरीके से सेट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक शेप्स लेता हूँ, ठीक है। इसका कलर मैं रेड कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, सेव कर देता हूँ और इसको इतना लाता हूँ और यहाँ पर मैं इसको सेट कर लेता हूँ इतने में। इसके बाद मैं इसे बैक में भेज देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मेरा चैनल लोगो बन चुका है, जो कि दिखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है। और चैनल पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस करके आप ऑल पे ज़रूर क्लिक किए रहना, तभी आपके पास मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन जाएगी और आप वहां से नई नई चीज़ें सबसे पहले सीख पाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों इसे सेव करना हो वो भी पीएनजी में, तो पीएनजी में सेव करने के लिए सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है, ट्रांसपेरेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, सेव एस इमेज पे क्लिक करना है, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके यहाँ पे अल्ट्रा सिलेक्ट करके आपको सेव टू गैलरी कर देना है। तो ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।